मुनि अष्टावक्र कहते हैं, एको विशुद्ध बोधव्यो अहम मिति निश्चय वह्निना प्रज्वाल्या ज्ञान गहनम वीत शोक सुखी भव। अर्थात, मैं एक विशुद्ध बोध हूँ, ऐसी निश्चय रूपी अग्नि से गहन अज्ञान को जलाकर तू शोक रहित हुआ सुखी हो जा। अष्टावक्र केवल निषेध की बात ही नहीं करते कि अहंकार छोड़ दो, ज्ञान हो जाएगा। केवल छोड़ना ही प्राप्त करने की आवश्यक शर्त नहीं है। निषेध वाले धर्म केवल छोड़ने की बात करते हैं, त्याग की बात करते हैं। सब छोड़ दो, घर बार, पत्नी, बच्चे, कपड़े सब छोड़ दो, जंगल चले जाओ, भूखे रहो, भीख मांग कर खाओ इत्यादि। इस छोड़ने की शिक्षा ने दुनिया का बहुत अहित किया है। छोड़ सब दिया, किंतु मिला कुछ नहीं। ऐसे व्यक्ति की स्थिति बड़ी दयनीय हो गई। वह मार्ग से ही भटक गया, धोबी का गधा बन गया, न घर का न घाट का। किंतु अष्टावक्र विधायक हैं। वे कहते हैं कि अहंकार मात्र छोड़ देने से, कर्तापन छोड़ देने से वह परम मिल ही जाए आवश्यक नहीं है। फिर छूटने की भ्रांति भी हो सकती है, किंतु वह सूक्ष्म तल पर विद्यमान रहता है। यह मान लेने से कि अंधकार नहीं है, अंधकार विलुप्त नहीं हो जाता, दीप जलाने से ही दूर होगा। अष्टावक्र इसलिए विश्वास दिलाते हुए कहते हैं कि आत्मज्ञान के लिए तू यह निश्चय पूर्वक मान ले कि मैं विशुद्ध बोध स्वरूप आत्मा हूँ, तो तेरा ज्ञान रूपी अंधकार चाहे कितना ही घना क्यों ना हो, एक क्षण में विलीन हो जाएगा। अज्ञान का अस्तित्व नहीं है, वह ज्ञान का अभाव मात्र है। जब तक ज्ञान नहीं है, अज्ञान रहेगा, किंतु ज्ञान का उदय होते ही वह लुप्त हो जाता है। इस ज्ञान प्राप्ति के बाद ही मनुष्य शोक रहित होकर सुखी हो सकता है। अज्ञान के रहते वह कभी शोक रहित नहीं हो सकता। अज्ञान के कारण मनुष्य की अनेकों अपेक्षाएँ होती हैं। जब अपेक्षाएँ पूरी नहीं होती तो वह दुखी होता है। अपेक्षा रहित जीना भी एक कला है। जो मिला है वह अमूल्य है। इसी में संतोष करके जीना, कृतज्ञ भाव से जीना ही परम सुख है। जितनी अपेक्षाएँ बढ़ती हैं, दुख उससे कई गुना बढ़ जाता है।
जीवन में ऐसा कभी किसी के साथ नहीं हुआ कि उसकी संपूर्ण अपेक्षाएँ पूरी हो गई हों। यह जानते हुए भी मनुष्य अपेक्षाएँ किए जा रहा है। वह दुखी होता है। इसका कारण वह स्वयं ही है, कोई दूसरा नहीं है। यह अज्ञान ही है जो विशुद्ध बोध से ही नष्ट हो सकता है। समझ ही पर्याप्त है। अष्टावक्र मुनि आगे कहते हैं, यत्र विश्वमिदं भाति, कल्पितम रज्जु सर्पवत, आनंद परमानंद, सबोधस्त्वम सुखम चर। अर्थात जहाँ यह विश्व रस्सी में सर्प के समान कल्पित भासता है, वही आनंद परमानंद बोध है। अतः तो सुखपूर्वक विचर। अष्टावक्र जी इस सूत्र में आत्मा एवं सृष्टि का संबंध बताते हुए कहते हैं कि आत्मा अरूप है, निराकार है। उसी निराकार का साकार रूप यह सृष्टि है। आकार बनते हैं व बिगड़ते हैं, किंतु मूल तत्व वही रहता है। स्वर्ण से विभिन्न आभूषण बनते हैं, वह उन्हें गलाकर पुनः विभिन्न आभूषण बनाए जाते हैं, किंतु मूल तत्व स्वर्ण ही रहता है। जो बनते बिगड़ते हैं वे अनित्य हैं, शाश्वत नहीं। शाश्वत वही चैतन्य आत्म तत्व है। अध्यात्म में इसी अनित्य को भ्रम कहा है। यह आज दिखाई देता है, कल नहीं रहेगा। इसलिए इसका सहारा लेना ही भ्रांति है, मूर्खता पूर्ण है। फिर अष्टावक्र कहते हैं कि सृष्टि रस्सी में जिस प्रकार कल्पित सर्प भासता है, वैसे ही यह सर्प के समान दिखाई देता है, किंतु है यह रस्सी जैसी। केवल तुम्हारी मनोदृष्टि से ही यह सर्प के समान दिखाई दे रही है। जैसी है उसका ज्ञान तुम्हें नहीं है। मनुष्य के मन में जैसे भाव होते हैं, यह संसार उसे वैसा ही दिखाई देता है, किंतु संसार उससे भिन्न होता है। मन में भूत का भय रहने पर जंगल में क्या घर में ही भूत दिखाई देगा? स्वप्न में भी भूत आकर छाती पर बैठ जाएगा। किसी को चांदनी प्यारी लगती है तो विरही को वह आग जैसी ज्ञात होती है। सुखी आदमी को अपना घर अच्छा लगता है तो दुखी को वही घर खाने को दौड़ता है। किसी को रस्सी सांप दिखाई देती है तो तुलसीदास जी को सांप भी रस्सी दिखाई दिया। किसी के लिए यह संसार फूलों की बगिया है तो किसी के लिए यह कांटों का वन है।
जिसमें उलझ उलझ कर लोग मर रहे हैं। कुछ कहते हैं, ईश्वर ने सृष्टि बनाई, यह बहुत सुंदर है। पर्वत, नदी, झरने, मैदान, वन, समुद्र, बादल, इंद्रधनुष, सूर्य, चाँद बड़े सुंदर हैं। तो कुछ को इसमें दुख ही दुख दिखाई दिया। यह सब मनुष्य की दृष्टि है, उसके देखने का ढंग है, उसकी जैसी मानसिक स्थिति होती है, वैसी ही सृष्टि दिखाई देती है। यह दोष सृष्टि का नहीं, देखने वाले की दृष्टि का है। इसी प्रकार ज्ञानी व अज्ञानी की भी अपनी अपनी दृष्टि है। अज्ञानी को यह सृष्टि सत्य दिखाई देती है, वह इसे शाश्वत भी मानता है और कहता है कि सृष्टि अनादि है, इसको बनाने वाला कोई नहीं है, यह सृष्टि ही सत्य है, इससे परे कोई सत्य नहीं है, ऐसा नास्तिक कहता है। जो प्रत्यक्ष है, दिखाई दे रही है, वह असत्य या मिथ्या कैसे कही जा सकती है? परमात्मा जो दिखाई नहीं देता वह मिथ्या हो सकता है, किंतु सृष्टि कभी मिथ्या नहीं हो सकती, ऐसा उसका मानना होता है। यह नित्य है, शाश्वत है, सत्य है। बुद्ध ने इस सत्य एवं मिथ्या का अच्छा विवेचन किया है कि यह सृष्टि भ्रांति नहीं है, मिथ्या भी नहीं है, सत्य भी है, किंतु शाश्वत नहीं है। इसलिए यह क्षणिक सत्य है, थोड़े समय के लिए सत्य है। पूर्ण सत्य उसी को कहा है जो शाश्वत है। जो शाश्वत नहीं है वह सत्य नहीं हो सकता। अष्टावक्र की दृष्टि अनूठी है। वे इन सब विवादों से ऊपर मर्म की बात कह रहे हैं। सभी अद्वैतवादी ऐसी ही रस्सी में सांप का, सीपी में चांदी का, मृग मरीचिका का, गहनों में सोने का व घड़े में मिट्टी का उदाहरण देते हैं। अष्टावक्र भी कहते हैं कि यह विश्व रस्सी में सर्प की भांति कल्पित भासता है। इसका अर्थ यह नहीं है कि संसार नहीं है या संसार कल्पना मात्र है, बल्कि इसका अर्थ है संसार तो है, सृष्टि है, ये वन, पर्वत, नदियाँ, झरने सभी हैं, ये जीव जंतु, वनस्पति आदि सभी हैं, किंतु इससे सुख की आशा करना मृग मरीचिका के समान है, जो कभी मिल नहीं सकता। साथ ही अष्टावक्र जनक को कहते हैं कि यह संसार सत है या असत, अच्छा है या बुरा, रस्सी है या सर्प, इससे कोई प्रयोजन नहीं।
तू संसार नहीं है और ना ही तू संसारी है। तेरे लिए भय का कोई कारण नहीं है। तू आत्मा है, जो आत्मा परमानंद का भी आनंद है। फिर तेरे में दुख, भय इत्यादि कैसे व्याप्त हो सकता है? तू ज्ञानी ही नहीं है, स्वयं ज्ञान है, बोध है। इसलिए तू सुखपूर्वक विचर। इस आत्मज्ञान से तेरे सारे संशय भ्रम दूर हो जाएँगे। संसार के प्रति जो तेरी दृष्टि है, वह बदल जाएगी। जिस प्रकार स्वप्न में किसी को देखकर भय लगता है, किंतु स्वप्न टूटने पर भय दूर हो जाता है। उसी प्रकार अज्ञानी ही संसार से भयभीत होता है। ज्ञान होने पर वह इस काल्पनिक भय से मुक्त हो जाता है। मुनि अष्टावक्र कहते हैं, मुक्ताभिमानी मुक्तो ही, बद्धो बद्धाभिमान्यपि किम वदंती सत्येयम या मति सा गतिर्भवेत। अर्थात मुक्ति का अभिमानी मुक्त है और बद्ध का अभिमानी बद्ध है। यहाँ यह किंवदंती सत्य है कि जैसी मति होती है, वैसी ही गति होती है। इस सूत्र में अष्टावक्र कहते हैं कि जैसी मति होती है, वैसी ही गति होती है। यह अध्यात्म का एक सूत्र है। एक सूत्र और है कि अंतमति सोगति। अंत यानी मृत्यु के समय जैसी मति होती है, वैसी गति होती है। इस मत की पुष्टि के लिए कई कथाएँ हैं। श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि अनासक्त पुरुष कर्म करता हुआ परम पद को प्राप्त होता है। जनक आदि ज्ञानी जन भी आसक्ति रहित कर्म द्वारा ही परम सिद्धि को प्राप्त हुए हैं। गीता में भी यह कहा है, योग कर्म सुकौशलम। जो योग में स्थित होकर, अर्थात स्थित प्रज्ञ होकर कर्म करता है, वह भी मुक्ति का अधिकारी है। अध्यात्म में ऐसे अनेकों उदाहरण हैं, जिनसे यह सिद्ध होता है कि कर्म बंधन नहीं है। उसके प्रति जो आसक्ति है, जो राग है, वही बंधन है। बंधन के भय से कर्म छोड़ देना भी पाप है, एवं आसक्ति त्याग कर कर्म करना भी मुक्ति का साधन है। अतः पाप पुण्य कर्म में नहीं, आसक्ति में है।
निष्काम कर्म बंधन नहीं बनता। इस कर्म के संबंध में बड़ी भ्रांत धारणाएँ फैली हुई हैं कि कर्म बंधन का कारण है। किंतु वे कर्म बंधन बनते हैं जो आसक्ति, राग द्वेष, ईर्ष्या, बदला लेने की भावना आदि से किए जाते हैं। कर्म का कारण शरीर नहीं, मन है। पहले विचार आते हैं, तब कर्म होता है। मृत्यु के बाद शरीर तो छूट जाता है, किंतु मन साथ जाता है। मन के साथ विचार, वासनाएँ, आकांक्षाएँ, इच्छाएँ, अपेक्षाएँ आदि हैं। उपनिषद कहते हैं, मन ही बंधन और मुक्ति का कारण है। मन में जैसी भावना होती है, वैसी ही मनुष्य की गति होती है। यादृशी भावना यस्य सिद्धिर्भवति तादृशी। जिसकी जैसी भावना होती है, उसको वैसी ही सिद्धि मिलती है। पाप पुण्य का फल न कर्म में होता है, न उसके फल में। वह कर्ता की भावना में होता है। इसी तथ्य को अष्टावक्र कहते हैं कि मैं मुक्त हूँ। ऐसा जो मानता है वह मुक्त है, तथा अपने को जो बद्ध मानता है वह बद्ध है। केवल दृढ़ निश्चय के साथ मानना ही पर्याप्त है। मुक्ति कृत्य का परिणाम नहीं है, ज्ञान का फल है। आत्मज्ञानी भी यदि अपने को बद्ध मानता है तो वह भी मुक्त नहीं है, वासनाग्रस्त है। वासनाएँ उसे फिर खींच लेंगी। आत्मज्ञान के बाद भी उसे मुक्ति की भावना करना आवश्यक है। ये सभी कर्म बंधन अज्ञानी के लिए हैं। अज्ञानी यदि यह मान भी ले कि मैं मुक्त हूँ तो भी वह मुक्त नहीं हो सकता। ऐसा मानना पाखंड मात्र ही है। यहाँ यह भेद समझ लेना आवश्यक है कि यह सूत्र आत्मज्ञानी के लिए सत्य है, अज्ञानी के लिए नहीं कहा गया है। आगे मुनि अष्टावक्र कहते हैं, आत्मा साक्षी विभु पूर्णा, एको मुक्तश्चिदक्रिय, असंगो निस्पृह शांतो, भ्रमात संसार वानिव। अर्थात आत्मा साक्षी है, व्यापक है, पूर्ण है, एक है, मुक्त है, चैतन्य स्वरूप है, क्रिया रहित है, असंग है, इच्छा रहित है, शांत है। यह भ्रम से संसारी जैसा बंधनग्रस्त भासता है।
इस सूत्र में अष्टावक्र जनक से कहते हैं कि तुम आत्मा ही हो। आत्मा तुम्हें प्राप्त नहीं करनी है। वह तुम्हें प्राप्त है, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि ऐसा मानने से तुम्हारे व आत्मा में भिन्नता की प्रतीति होती है। यह भिन्नता है ही नहीं। तुम स्वयं आत्मा हो। केवल अज्ञान के कारण तुम उसे भूल गए हो। उसे ज्ञान द्वारा, बोध द्वारा जाग कर देखना मात्र है। पुनः स्मृति में लाना मात्र है और कुछ करना नहीं है। वे आत्मा का स्वरूप बताते हुए कहते हैं कि यह आत्मा साक्षी है, सबका दृष्टा है। यह सबको देखता है, किंतु इसे देखने वाला कोई नहीं है। यह तुम्हारा होना है, यह व्यापक है, इसे सीमित नहीं किया जा सकता, संकीर्ण दायरे में बंद नहीं किया जा सकता, किसी मान्यता या परिभाषा में कैद नहीं किया जा सकता। यह पूर्ण है, ब्रह्म भी पूर्ण है, पूर्ण में से पूर्ण ही निकलता है, अतः आत्मा भी ब्रह्म जैसी पूर्ण है, उसमें कोई कमी नहीं है, अपूर्णता नहीं है। माता बच्चे को जन्म देती है तो बच्चा भी पूर्ण ही होता है, किंतु माता की पूर्णता में कोई कमी नहीं आती। दस दस बच्चे पैदा करके भी माता पूर्ण ही बनी रहती है। ऐसा ही ब्रह्म वह आत्मा है। इसी प्रकार ज्ञान, प्रेम, दया, करुणा आदि को बांटने से वह कभी कम नहीं होती। ब्रह्म एवं आत्मा ऐसा ही है। ईशावास्य उपनिषद कहता है, वह पूर्ण है और यह भी पूर्ण है, क्योंकि पूर्ण से पूर्ण की ही उत्पत्ति होती है, तथा पूर्ण का पूर्णत्व लेकर पूर्ण ही बचा रहता है। बीज पूर्ण है, इसलिए उससे पूर्ण वृक्ष बनता है। यह जागृत उस पूर्ण की ही अभिव्यक्ति होने से पूर्ण ही है। इसलिए अष्टावक्र कहते हैं कि यह आत्मा पूर्ण है, एक है। जब ब्रह्म एक है तो आत्मा भी एक ही है, भिन्नता नहीं है। सभी जीवों में भिन्न भिन्न आत्मा नहीं है, आत्माएँ अनेक भी नहीं है। जिस प्रकार आकाश सर्वत्र व्याप्त होता है, भीतर और बाहर सभी जगह, खुले आकाश, घड़े के भीतर के आकाश व शरीर के भीतर के आकाश में भिन्नता नहीं है। उसी प्रकार आत्मा में भी भिन्नता नहीं है। भिन्नता अज्ञान और भ्रम से प्रतीत होती है। जिसे आत्मा का ज्ञान नहीं, ब्रह्म का ज्ञान नहीं, वे ही भिन्न भिन्न जीवों में स्थित आत्मा को भिन्न भिन्न मान लेते हैं। किंतु वह भिन्न भिन्न है नहीं। फिर यह आत्मा मुक्त है, आत्मा का कोई बंधन नहीं है। यह आत्मा क्रिया रहित है, यह स्वयं करता नहीं है, क्रिया इसका धर्म नहीं है, यह अक्रिय है, इसकी उपस्थिति से ही सब हो रहा है, इसे स्वयं कुछ करना नहीं है। जिस प्रकार सूर्य की उपस्थिति मात्र से सृष्टि की समस्त क्रियाएं होती हैं, उसी प्रकार आत्मा की उपस्थिति से ही सब हो जाता है। यह क्रिया उसकी शक्ति का खेल है। यह आत्मा असंग भी है। इसका कोई संगी साथी, बेटे, पोते, परिवार, मित्र आदि नहीं है। यह अकेली है। यह न किसी से प्रेम करती है, न द्वेष। यह स्वर्ग में अपना साम्राज्य स्थापित करके भी नहीं बैठती। न कोई इसके राज दरबारी हैं, न फरिश्ते, न इसका कोई न्यायालय है। यह अकेले ही सर्वगुण संपन्न है। यह आत्मा निष्प्रिय भी है, बिना इच्छा वाली है। इसकी कोई आकांक्षाएं, इच्छाएं, अपेक्षाएं नहीं है। आत्मा साक्षी मात्र है, दृष्टा है। किंतु अज्ञानी को भ्रमवश ऐसा दिखाई देता है कि आत्मा ही सब कुछ कर रहा है, परमात्मा ही सब कुछ कर रहा है, सब उसकी मर्जी से हो रहा है, उसका आदेश होगा तभी कुछ होगा, इत्यादि। अनेक भ्रांत धारणाओं से यह आत्मा संसारी जैसी दिखाई देती है। जैसा संसार में बंधन है, वैसे आत्मा भी बंधन में है, वह जन्म भी लेती है, उसकी मृत्यु भी होती है, उसे मुक्त भी करना पड़ता है। आदि अज्ञान एवं भ्रम के कारण दिखाई पड़ते हैं। आत्मा तो निष्प्रिय है, असंग है, सर्वत्र है, अक्रिय है।